Hello guys, welcome to my channel hangout with Moumita और मैं मोमिता। आज मैं आपके साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ, वो है मसाला खिचड़ी की। तो देखिए, ये जो खिचड़ी है ये मैंने प्योर वेज बनाया है। इसमें मैंने लहसुन या प्याज या किसी भी चीज़ का मैंने यूज़ नहीं किया है। तो इसे बनाने के लिए मैं जो जो इंग्रेडिएंट्स के यूज़ करूँगी वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर अभी विंटर सीज़न में बहुत तरह की सब्जियाँ मिलती है, तो उसमें से मैंने कुछ ऐड किए हैं। यहाँ पर मटर है, कॉलीफ्लावर है, गाजर है और ये है मूंग दाल। तो मैं ये मूंग दाल की खिचड़ी बना रही हूँ। और ये चावल है, ये बासमती चावल नहीं है, ये पुलाव बनाने का चावल है, छोटे दाने वाले चावल है। इससे खिचड़ी बहुत अच्छा बनता है। और यहाँ मैंने मसाले में यूज़ किया है हल्दी, नमक, जीरा को मैंने पेस्ट कर लिया है और अदरक का पेस्ट। नहीं, यहाँ पर मसाला है हरी मिर्च और बे लीव्स। यहाँ मैं और एक आलू भी यूज़ करूँगी और धीरे धीरे आप देखेंगे कि एक दो इंग्रेडिएंट्स और ऐड हो रहे हैं। तो सबसे पहले मैंने पैन को गरम कर लिया है और यहाँ पर मैं मूंग की दाल को ड्राई रोस्ट कर लूँगी हल्का सा, ताकि ये तब तक मैं थोड़ा सा उसे रोस्ट करूँगी जब तक इसका जो कलर है वो लाइट ब्राउन ना हो जाए। तो देखिए इसका कलर चेंज हो गया है और मुझे इतना ही इसे ड्राई रोस्ट करना है और अब तक मैंने दाल को धुला नहीं है। तो अब मैं दाल को धो लूँगी अच्छे से। और यहाँ मैंने चावल को धो के पहले से ड्राई कर लिया है और एक पैन में मैंने ऑयल ऐड कर दिया है। अब इसमें मैं जो सब्जियाँ हैं उसे फ्राई कर लूँगी। आलू और गोभी फ्राई हो गए हैं और इन्हें मैं अब निकाल लूँगी। और निकालने के बाद जो तेल है उसको मैं उस तेल को यूज़ कर लूँगी और उस तेल में मैं अब यहाँ पर एक चम्मच ज़ीरा डाला है। उसके बाद मैं ऐड करूँगी दो सूखी मिर्च, तेज़पत्ता और सबको एक बार क्रैकल होने के लिए थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी।
इसमें मैंने अब हल्दी ऐड कर दिया और पूरे हल्दी को मैं मिक्स कर लूँगी और धीरे धीरे मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच अदरक। ये एक से डेढ़ चम्मच है अदरक, क्योंकि इसमें मैं और कोई मसाला नहीं ऐड किया है तो अदरक की क्वांटिटी मैंने ज़्यादा दी है। और उतना ही एक से डेढ़ चम्मच यहाँ मैंने ज़ीरा पेस्ट भी ऐड कर दिया है। इन दोनों को मैंने सिलबट्टे में पेस्ट कर दिया है। आप चाहे तो यहाँ ज़ीरा पाउडर भी यूज़ कर, इससे इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और यहाँ पर मैंने फिर से दो चम्मच हल्दी डाल दिया है और इसमें मैं एक से डेढ़ चम्मच जैसा नमक ऐड कर दिया है। नमक आप अपने हिसाब से डालें और कुछ देर तक इसे फ्राई कर लेना है। और इसमें मैंने अब थोड़ा सा पानी डाला है। पानी डालने से ये अच्छे से सबको सारे मसाले अपने आप में मिक्स हो जाएंगे। और इसे मिक्स करने के बाद ये कुछ देर तक इसे फ्राई करना है जब तक कि इसका ऑयल सेपरेट ना हो जाए। देखिए इस तरह से पानी बिल्कुल ड्राई हो चुका है और इसे कुछ देर तक मिक्स कर लेना है। मैंने पहले ही आपको बोला था कि मैंने दाल धो के रखा है और चावल को भी मैंने धो के ड्राई कर लिया है। तो अब इस स्टेज में मैं यहाँ दाल भी डाल दूँगी। दाल ऐड करने के बाद यहाँ पर मैं चावल भी ऐड कर दूँगी। सबको एक साथ ऐड करने के बाद फिर से इसे मिक्स कर लेना है। आप, मैंने यहाँ पहले दाल डाल के मिक्स किया है, आप चाहे तो दोनों को एक साथ ही डाल के मिक्स कर लें। कुछ देर तक इसे मुझे फ्राई करना है और इसमें मैंने अब हरी मिर्च ऐड कर दिया, आप अपने हिसाब से और ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। और हल्दी ऐड कर दी इसके कलर को अच्छा करने के लिए और इसे मिक्स करना है। इसे कुछ देर तक अभी दाल और चावल को मिक्स करना है ताकि इसमें से पानी पूरी तरह से ड्राई हो जाए और तब तक हमें मिक्स करना है दाल और चावल को। तो आप ये खिचड़ी ज़रूर बनाइएगा। और हाँ, अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको मेरा ये रेसिपी कैसा लगा। बहुत अच्छे से मिक्स हो गए हैं मसाले में दाल और चावल। तो अब इस स्टेज में मैं एक बड़े बॉल का पानी डालूंगी, उतना पानी डालूंगी जितना कि खिचड़ी पूरा, ये जो चावल है ये पूरा कवर हो जाए, क्योंकि ये अब बॉयल हो गए, इसमें पानी की ज़रूरत है। तो मैं एक बड़े बोल में इसमें पानी डाल दूंगी और पहले इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी पानी के साथ। देखिए इस तरह से।
खिचड़ी बनाना तो बहुत ही इजी है, आप लोग सब जानते हैं और हम लोग ज़्यादातर ही सैटरडेज़ को खिचड़ी शुभ माना जाता है तो बनाते हैं। इसमें मैंने अभी आलू ऐड कर दिए हैं और और गाजर भी ऐड कर दिया है। अब कुछ देर इसे पकाना है हमें ढक के। इसमें आपको बीच बीच में चेक करना है कि इसका पानी पूरी तरह से ड्राई ना हो जाए, क्योंकि हम लोग खिचड़ी पतला खाते हैं तो इसे हम, मुझे थोड़ा पतला ही रखना है। तो इसमें आपको सिर्फ बीच बीच में पानी डालना है और आपको चेक करना है कि सब्ज़ी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। यहाँ मैंने एक कटोरा, यहाँ पर मैंने अब एक कटोरा मटर ऐड कर दिया है और जो मैंने गोभी फ्राई करके रखा था उसे भी ऐड कर दूँगी यहाँ पर। इसे मिक्स कर देना है और कवर करके रखना। आपको ये बीच बीच में चेक करना है कि सब्जियाँ पक जाए और इसमें पानी रहे। यहाँ पर मैंने जो चावल यूज़ किया है उसे यहाँ पर गोविंदभोग चावल के नाम से जाना जाता है, जिसे कि, जिससे हम खीर और इस तरह की खिचड़ी बहुत अच्छे लगते हैं बनाने में और ये बहुत जल्दी भी पक जाते हैं और बहुत जल्दी सॉफ्ट भी हो जाता है। तो देखिए ये बिल्कुल तैयार है, रेडी है। अब इसमें आपको मैं बस ऐड करूँगी एक से डेढ़ चम्मच गरम मसाला पाउडर। गरम मसाला ऐड करने के बाद मैं यहाँ फिर से एक चम्मच नमक ऐड कर दिया था। मैंने टेस्ट किया था कि नमक थोड़ा कम है तो मैंने नमक ऐड कर दिया और ऊपर से मैं यहाँ पर दो तीन चम्मच इसमें घी डाल दूँगी। घी आप अपने हिसाब से डालिएगा। तो घी ऐड कर देने के बाद ये बिल्कुल रेडी है और रेड इसे आप आप घी बाद में भी डाल सकते हैं। जब आप इसे प्लेट में दीजिएगा उस समय भी आप इसे इसमें घी ऊपर से डाल सकते हैं। तो मैंने पूरे खिचड़ी में एक साथ घी डाल दिया है ताकि सब एक साथ मिक्स हो जाए तो इसका इसका फ्लेवर, इसका स्मेल और इसका टेस्ट बहुत अच्छा बने। तो ये बन चुका है खिचड़ी, बस रेडी है। मैं इसे दो मिनट बाद ही उतार दूँगी और बिल्कुल ये रेडी है। लास्ट में मैंने यहाँ पर थोड़ा सा चीनी ऐड कर दिया। ये ऑप्शनल है, ये आप अपने हिसाब से, हर जगह चीनी यूज़ नहीं होता, हम खाने में थोड़ा सा खिचड़ी में यूज़ करते हैं चीनी, ये ऑप्शनल है। अगर आपको ऐड करना है आप ऐड कर सकते हैं। इससे खिचड़ी मीठी नहीं बनती, ये बस मैंने बहुत हल्का सा ऐड किया।
मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है, ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा ट्राई करके कि ये आपको कैसा लगा। फिर मैं मिलती हूँ आपके साथ एक नए रेसिपी के साथ मेरे इस चैनल में। Till then bye bye.